यह समय खास कर चुनौती पूर्ण है। ऐसे समय का सामना करने में हमारी मदद करने के लिए अध्यात्मिक्ता क्या भूमी का निभा सकती है। ओ, हर पीडी यही सोचती है कि उनका समय विशेश रूप से चुनौती पूर्ण और उन्हें परखने वाला समय है। हर पीडी यही सोचती है। ठीक है। उस बात को छोड़ दें, तो आध्यात्मिक प्रक्रिया क्या भूमी का निभा सकती है। यह कुछ ऐसा है। अगर आप कुछ भी अच्छी तरह करना चाहते हैं, मान लीजिए कि आप अच्छे से ड्राइव करना चाहते हैं, तो आप अपनी कार को जितना अच्छे से जानते हैं, उतना ही बहतर आप उसे चला पाएंगे। कैसा है? हां? कैसा है? तब यह आपके लिए भी लागू होता है। जितना बहतर आप इसे जानते हैं, उतना बहतर आप इसे संभाल सकते हैं, उतना ही बहतर आप इस जीवन की प्रक्रिया को चला सकते हैं, बस इसे सतही तोर पर जानकर, आप बहुत अच्छा नहीं चला पाएंगे, अगर आपको बस अपने ओफिस जाना है, तो शायद आपको तो अगर आप fast track पर चलना चाहते हैं तो आपको इसके बारे में काफी ज्यादा जाननी की जरूरत है अगर आप बस किसी तरह जिन्दा रहकर चले जाना चाहते हैं तो आपको इसके बारे में ज्यादा जाननी की जरूरत नहीं है मेरा मानना है कि जब आप खुद को उदैमी कहते हैं तो आप फास्ट ट्रैक पर होनी की योजना बना रहे हैं अगर आप फास्ट ट्रैक पर होना चाहते हैं तो इसकी ऐसी कोई चीज नहीं होनी चाहिए जो आप नहीं जानते आपको पता होना चाहिए कि इसे कैसे चलाना है जब मैं सबसे अच्छा कहता हूँ देखे अभी, अगर मैं अपनी आखे बंद करूँ और यहां खड़ा रहूँ और कोई इस हॉल में आता है, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि इस हॉल में कैसा इंसान आया है इसके साथ अपने ओफिस में आप अच्छा कर सकेंगे, है न? आया ना, आपके ओफिस में कोई अंदर आया अगर आप बस उसे देखते हैं, तो आप जान जाते हैं कि आपके ओफिस में कौन आया है क्या ये एक बड़ी बात होगी? ओ, मुझे क्या करना होगा, मुझे कौन सा महान योग करना चाहिए? नहीं, ये एक योगी का गुण नहीं है आपका कुत्ता भी ये जानता है आया ना, आपका कुत्ता सोफे के नीचे बैठा है, सामने दर्वाजे पर कोई आया वो जानता है, वो जान जाता है कि कौना है, आका आना, ऐसा क्यों है कि आप चूब जा रहे हैं? मैं पूछ रहाओ, आप इसलिए चूब रहे हैं क्योंकि आपने अपने दिमाग को बुरी तरह से अस्त फ्यस्त कर रखा है, अगर आप इसे ठीक से संभालना सीख लेते हैं, तो आप देखेंगे कि इंसानी बोध ऐसा है, कि आपको हर छोटी बड़ी चीज के लिए संघर्ष नहीं करना पड़ेगा, जीवन में आप जिस तनाव और बक्वास से गुजर रहे हैं, वो सिर्फ इसलिए है, क्योंकि इसकी परियाप्त खोज नहीं की गई है, तो आध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब उपर देखना या नीचे देखना नहीं है, इसका मतलब है भीतर कियूर देखना, क्योंकि जितना ز्यादा आप इसके बारे में जानेंगे, उतना ही कुशलता से और उतना ही सफलता से आप इसे चला पाएंगे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी क्या डिग्रियां है इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपने अपने सिर में क्या जानकर ही कठा कर रखी है मूल रूप से आपकी सफलता इससे तै होती है कि ये अभी कैसे हैं? आया ना? और इसे कैसे सतर्कता और संतुलन, उल्लास और संभाव के उच्चतम संभव स्तर पर रखा जाएं? अगर आप ये नहीं जानते हैं, तो आप सिर्फ संयोक से ही सफल होंगे. और अगर आप सफल होते भी हैं, तो वैसे भी आप सफलता को भुक देंगे, आप उसका आनन नहीं लेंगे.